आजकल के समय में अधिकतल लोगों में बीपी की बीमारी देखने को मिलती है जिस वज़े से लोग गोली खाने के लिए भी मजबूर रहते हैं किसी को हाई बीपी तो किसी को लोग बीपी के लक्षन भी देखने को मिलते हैं अगर आपको भी हाई बीपी और लो बीपी की शिकायत है तो आप योग के आसन करके अपने बीपी पर कंट्रोल पा सकते हैं जी हाँ योग के कुछ ऐसे प्राणयाम और आसन हैं जिनको कन्य मातर से आप अपने हाई बीपी और लो बीपी से छुटकारा पा सकते हैं इसके लिए आपको नियमित योगा अभिहास करने की जरुवत है। जादा जानकारी के लिए हमने योग नेलियम सोसस्तान के ट्रेनर अमितेश सिंग से खास बाचीत की। उल्वाने इसको लेकर क्या कुछ का आईए हम आपको वो सुनाते हैं। जी बिलकुल आजकल अगर बात करें लो वीपी और हाई वीपी की ये बहुत अधिक बढ़ रहे हैं। और मेंली हाई वीपी बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं। इसको हम हाईपरटैंसन के नाम से भी जानते हैं। जो कि आपकी हार्ट रेट को फास्ट कर देता है। और बहुत सारी चीजिए हैं आपकी माइन पर भी बहुत ज़्यादा असर डालता है। तो हम हाई वीपी को किस परकार हम सही कर सकते हैं। उसके लिए कुछ मुख्य योगा अभ्यास के बारे मैं आपको बताऊंगा। वैसे तो बहुत अधिक योगा अभ्यास हैं। मुख्य योगा अभ्यास के अंदर जैसे कि हम बात करते हैं। बालासन की। बालासन एक रिलाक्स आसन है। जिसको करने से आपकी body relax होती है आपके blood relax होगा आपकी mind भी बहुत अच्छे तरीके से relax होगा तो बालासन करने के लिए सबसे पहले वजरासन पर बैठ जाए सांस भरते वे दोनों हाथ उपर और सांस छोड़ते वे धीरे से अपने दोनों हाथ अपने पैरों के पीछे रखते वे माथा जमीन पर रखके एकदम रिलाक्स करें बस सांस भरें और सांस छोड़ें यहीं पर पूर्णता है रिलाक्स कुज देर और दूसरा आसन है पस्ची मुत्तानासन पस्ची मतानसन करने के लिए अपने दोनों पैरों को सामने की और फैला लें दंडासन के स्थितिय और बैठ जाएं बस धीरे से दोनों हाथ उपपर सांस भरतेवे और सांस शोड़तेवे दोनों हाथ अपने पैरों के अंगुठे को आप पकड़ सकते हैं अगर नहीं भी पकड़ पाएं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी कमर को श्रेट करें, बस सांस चोड़ते वे अपने हैड को ड्रॉप करें, बस उसमें कुछ देर शन विस्तराम करें, सांस लें, सांस चोड़ें, दो से तीन सांस, उसके बाद वापस अपनी स्तिती पर इसके बाद हम बात करते हैं कुछ प्राणायाम की, प्राणायाम में जैसे की है चंद्रभेदी प्राणायाम, चंद्रभेदी प्राणायाम आपकी बाड़ी को सीतल करता है, जैसे सूरे और चंद्र, हमारी सरीर पर दो नाड़िया होती है, सूरे नाड़ी जैसे की सूरी ग बस आपको ध्यान देना है, चंद्रभेदी प्धानयाम करते वे, आपको दाइं नौस्टअल से सांस नहीं लेनी है, सिर्फ और सिर्फ बाहु नौस्ट certainly से इसके पसकथ हम बात करते हैं, एक और प्रानयाम बहुत री अच्छा प्धानयाम जिसे कहते हैं सीतली प्रणयाम, इसके नाम से ही जैसा है कि सीतलता प्रदान करता है सीतली प्रणयाम, तो आपको बस कुछनी करना है, अपनी जिवा को बाहर निकालने है, जिवा को बाहर निकालते वे ओकार बनाना है, फोल्ड करना है, अपनी स्वांस, अपनी जिवा से पीट पर हलका सा अगर चला सके तो चलाएं वनना धीरे से उसे अपनी नासिकाओं से बाहर करते हैं इसके बाद हम बात करते हैं लो बीपी की जिसको हाईपोटेंशन की नाम से भी जाने जाता है तो इसके लिए सबसे अच्छा है आप सोरी नमसकार का अभ्यास करें वही ची करने के लिए आप किसी भी ध्यानत्मकासन पर बैठ सकते हैं चाहे आप पदमासन लगा लें नहीं लगता तो सुखासन या वजरासन के इस्तिती पर भी आप बैठ सकते हैं उसके लिए बस आपको सुआस भरनी है सुआस शोड़नी है इसके लिए जिस प्रकार हम कपाल भा करके तेज करते रहना चाहिए अगला प्राणयाम सूर्य भेधी प्राणयाम सूर्य भेधी प्राणयाम जैसे कि हाइपर टैंसन के लिए हम चंद्र भेधी प्राणयाम करते हैं उसी प्रिकार हाइपर टैंसन के लिए हम सूर्य भेधी प्राणयाम करते हैं सूर्य भेधी प्र पर वापस बैठ जाएं आप सुकासन पदमासन पर बैठ सकते हैं या सिद्धासन पर बैठ सकते हैं इसके लिए बस आपको एक गहरी स्वास पर नहीं है गहरी स्वास छोड़ते हुए पेट को खाली करें और धीरे-धीरे अपने पेट पर एक्जेल एक्जेल एंड एक्जेल करते जाएं सास छोड़ते जाएं सास धीरे दीरे अपनी स्वास कम से कम और स्पीड पर बढ़ाते जाएं यदि जिस किसको भी हाई बीपी और लो बीपी है अगर वह नियमित रूप से इन योग के आसन को करता है तो वह अपने बीबी पर कंट्रोल पा सकता है और कई बीमार से रोहिद भाड लोकल 18 के लिए हैं है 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 आज आच झाल